Hello students, welcome to VidyaInstitute. आज हम क्लास टेंथ Polynomial का एक क्वेश्चन करेंगे। काफ़ी यूनिक सा क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट है। मैं इसको बहुत ही आसान तरीके से आपको बताऊंगा। Zeros of a polynomial x cube minus a x square plus b x minus c are in A P. किसी Polynomial के जो जीरोज हैं वो AP में है, तो हमें प्रूव करना है two a cube minus nine a b plus twenty seven c equal to zero. ठीक है, तो क्वेश्चन ध्यान से समझना है सभी को। हमारे पास जो Polynomial है वो है x cube minus a x square plus b x minus c, और इसके जीरोज AP में है। तो लेट कर लेते हैं, जो इसके जीरोज हैं, पहला जीरोज अल्फा, बीटा और गामा, ये तीन जीरोज हैं। तो इनमें से हमने अल्फा को मान लिया ए माइनस डी। अब ए माइनस डी मतलब फर्स्ट, वो AP की first term minus D, A और ए प्लस डी। ठीक है, कैपिटल ए हमने इसलिए लिया है क्योंकि स्मॉल ए क्वेश्चन में गिवन है। तो ये जो तीनों टर्म्स है हमारी ए माइनस डी, ए और A plus D are in AP. ठीक है, अब देखो हमारे पास क्या है, सम ऑफ जीरोज। जीरोज का सम का फॉर्मूला होता है क्यूबिक इक्वेशन में minus d upon a. Sorry, sum of zeros, एक मिनट, सम ऑफ जीरोज होता है माइनस बी अपॉन ए, तो उस हिसाब से ये हो गया माइनस ए अपॉन वन, है ना, क्योंकि क्या होता है minus coefficient of x square upon coefficient of x cube. तो अब इन तीनों का अगर हम सम करेंगे तो ए आ गया, तो ये डी से डी कैंसिल हो गया, तो three A equal to A और ए की वैल्यू कितनी हो गई ए अपॉन थ्री। अब हमने इसके जीरोज माने थे ये, ये एंड ये, तो यानी एक जीरो हमारा निकल गया। तो therefore a upon three is one of the zeros of P x. इस Polynomial की एक जीरो निकल गई। अब जीरो का मतलब होता है हम एक्स की जगह अगर ये पुट कर देते हैं तो इक्वल टू जीरो। तो जो हमारा Polynomial है अब हम उसमें एक्स की जगह ए बाई थ्री पुट करेंगे, तो एक्स की जगह ए अपॉन थ्री ये, ये हमने यहाँ पे पुट कर दिया है एक्स की वैल्यू। अब इसको हम एलसीएम वगैरह लेंगे तो हमारे को हमारा रिजल्ट मिल जाएगा। तो a cube by twenty seven, a cube by nine, a b upon three minus c. LCM ले लेते हैं ट्वेंटी सेवन, तो a cube minus three a cube plus nine a b minus twenty seven c equal to zero. Cross multiply कर देते हैं तो ये आ गया minus two a cube plus nine a b minus twenty seven c equal to zero, divide by minus one, तो two a cube minus nine a b plus twenty seven c equal to zero. ये हमारा प्रूव हो गया जो हमें करना था। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। अभी दिखने में आपको आसान लग रहा होगा, लेकिन और किसी मेथड से करेंगे तो इतनी आसानी से सॉल्व नहीं हो पाएगा। तो उम्मीद है सभी को समझ में आ गया होगा। एक बार रिपीट कर देते हैं। जीरोज हमने ए माइनस डी, ए और ए प्लस डी ले ली क्योंकि AP में है इसलिए। फिर हमने सम ऑफ जीरोज का फॉर्मूला लगा के यहाँ पे कैपिटल ए की वैल्यू निकाल ली जो कि इस Polynomial की एक जीरो है, और फिर उसके अंदर सब्सटीट्यूट कर दिया। तो आ गया होगा सभी को समझ में। अब स्क्रीन पे Polynomial की प्लेलिस्ट नज़र आ रही होगी, वहाँ से आप चैप्टर टू क्लास टेंथ कंप्लीट कर सकते हैं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे। Thank you very much.